हाय गाइस, तो रिसेंटली मैं Goa गई थी एंड आज मैं आपको दिखाऊंगी कि मैंने Goa में कहाँ स्टे किया था। मैं South Goa गई थी एंड मैंने स्टे किया था Beleza by the beach view resort में। काफ़ी अच्छा बड़ा Resort है एंड इनके पास पार्किंग भी है। अगर आप बाय कार जाते हो तो कार अपनी आप यहाँ पे सेफली पार्क कर सकते हो। हमने कार रेंट की थी एयरपोर्ट से Resort तक आने के लिए एंड टू थ्री डेज़ घूमने के लिए, तो हम यहाँ पे या पार्क कर रहे हैं car. And this is the reception area. And यहाँ पे जब आप आते हो तो एक welcome drink provide करते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी होती है। उसके बाद जब आप अंदर जाते हो ना तो सीधा जाके अंदर सेंटर में पूल है और पूल के दोनों साइड में रेस्टोरेंट है, एक डाइनिंग एरिया है और एक तरफ है कैफ़े। तो जब बारिश होती है ना तो कैफ़े में बैठ के बारिश को देखना बहुत ही ज़्यादा बढ़िया लगता है। बहुत ही अच्छा व्यू रहता है जब रेन होती है उस टाइम पे। एंड काफ़ी अच्छा बड़ा ये कैफ़े है यहाँ पे। और दूसरी साइड पे है, पूल के दूसरी साइड पे डाइनिंग एरिया है जहाँ पे आप Breakfast लंच डिनर करते हो। एंड काफ़ी बड़ा पूल है, बच्चों के लिए भी है सेपरेट पूल। तो ये है उनका डाइनिंग एरिया एंड फूड बहुत ही बढ़िया था यहाँ पे। एंड आपको वेज नॉन वेज सब ऑप्शंस यहाँ पे मिल जाएंगे एंड स्पेशल Goa फूड भी मिल जाएगा। तो सब आप यहाँ पे एंजॉय कर सकते हो, breakfast lunch dinner. And this is the room. तो हमने super deluxe room लिया था, किंग साइज़ बेड है और काफ़ी अच्छा बड़ा रूम है, साथ में अच्छी बालकनी है। हमने Garden view बालकनी वाला रूम लिया था, पूल व्यू में भी रूम है इनके पास एंड और भी कैटेगरीज में रूम है। जो भी चार्जेस और बाकी की डिटेल्स हैं सब डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है, तो आप वहाँ से चेकआउट कर सकते हो। एंड यहाँ पे दिया हुआ है फुल लेंथ मिरर और कॉफ़ी टेबल वगैरह है। बाथरूम बहुत अच्छा था, मतलब यहाँ पे ड्रायर है, सारी टॉयलेटरीज़ वगैरह सब कुछ प्रोवाइडेड थी। And neat and clean room and bathroom बहुत ही सही था। एंड सबसे अच्छी बात यह है कि अगर आपके बच्चे हैं ना और आप जा रहे हो तो उनके पास बहुत ही अच्छा जो किड्स एरिया है, प्ले एरिया, वो बहुत अच्छा है। यहाँ पे इतने सारे झूले थे जहाँ बच्चे आराम से एंजॉय कर सकते हैं। एंड इंडोर गेम्स भी हैं यहाँ पे जो आप अपने बच्चों के साथ खेल सकते हो। तो मुझे ये काफ़ी अच्छा लगा क्योंकि <laughs> मेरा भी एक बेटा है तो वो काफ़ी इंजॉय कर रहा था यहाँ पे। क्योंकि ना बच्चों को लग, बोरिंग लगने लगता है अगर उनकी पसंद की चीज़ें ना मिलें। तो ये चीज़ बहुत अच्छी थी हमारे लिए कि प्ले एरिया है तो बच्चे आराम से इंजॉय कर लेंगे। एंड उसके बाद अब हम जा रहे हैं बीच पे, जो कि सबसे बेस्ट पार्ट है इस Resort का, कि जस्ट वॉक इन डिस्टेंस पे ही बीच है। आप इसे प्राइवेट बीच भी कह सकते हो। वैसे तो एक्सेस बाकी लोगों के पास भी है, कोई भी जा सकता है, बट उतना रश नहीं था। जितने भी लोग थे सब बीच पे Resort वाले ही थे। एंड जस्ट वॉक इन डिस्टेंस पे ही बीच है एंड इनके पास बीच व्यू रेस्टोरेंट भी है यहाँ पे। तो जैसे ही आप जाते हो, एक तो ये जो रास्ता है ना बीच पे जाने का वो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। एंड यहाँ पे इनका बीच रेस्टोरेंट भी है।
जो कि इवनिंग में ओपन होता है और आप अपना खाना पीना कुछ भी यहाँ पे बीच व्यू के साथ एंजॉय कर सकते हो अपनी इवनिंग को। एंड हम पहुँच गए बीच पे, पहुँच गए ना कितनी जल्दी। बहुत ही क्लीन बीच है, मुझे लगता है cleanest beach होगा ये। बहुत ही सही था एंड कोई भी रश नहीं था, कोई भी ज़्यादा लोग नहीं थे, हमने बहुत इन्जॉय किया था। And this is the beach view restaurant. एक जो डाइनिंग एरिया मैंने आपको बताया अंदर था और एक ये बीच के जस्ट सामने ही है। तो यहाँ पे ये इवनिंग में टेबल्स एंड सब अरेंज कर देते हैं और उसके बाद आप आराम से बैठ के शाम को लहरों की आवाज़ें सुन सकते हो, आराम से बीच को देखते हुए इंजॉय कर सकते हो। बहुत ही अच्छा टाइम होता है, टाइम स्पेंड कर सकते हो। सो, काफ़ी सही था। तो ये पूरा बीच का एरिया है, काफ़ी बड़ा बीच था एंड Resort काफ़ी बड़ा है एंड सर्विस वगैरह सब बहुत ही अच्छी है Resort की। एंड फाइनली हम पहुंच गए बीच पे। तो आप देख सकते हो कितना क्लीन बीच है, बिल्कुल भी गंदगी नहीं थी यहाँ पे और बहुत ही ज़्यादा हमने इन्जॉय किया, बड़ा मज़ा आया। और अगर आप को कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वैसे मैंने सारी Resort की जो डिटेल्स है ना वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड कर दी हैं। Thank you for watching.